Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। मैं भी अच्छी हूँ जी। राम राम जी सभी को, गुड आफ्टरनून जी सभी को। क्योंकि अभी हम शादी में गए हुए हैं और ये सेकंड पार्ट है शादी का। और यहाँ पे टेंट में नाश्ता वगैरह हो रहा है और 25 जनवरी का वीडियो है ये। 25 जनवरी की शादी थी तो उस दिन गए थे हम लोग। तो यहाँ पे <clears throat> नाश्ता पानी हमने कर लिया है। <clears throat> खाना तो वैसे घर से खा कर गए थे, तो अभी नाश्ता वास्ता किया है क्योंकि शाम का सा ही टाइम था, ये शायद तीन चार बज रहे होंगे इस टाइम पे। और तो अभी चालू है मतलब प्रोग्राम, टेंट वगैरह लग रहा है, खाने वाने का कर रहे हैं लोग बाग काम। और ये देखिए खेतों में घर है ना इनके मौसी जी और के, तो कितनी हरियाली, कितना अच्छा व्यू है, एकदम बढ़िया। गेहूं की फसल उगा रखी है और सरसों उगाई हुई है। तो अभी यहाँ पे भात का प्रोग्राम चल रहा है, भात वगैरह लिया जा रहा है। और लेडीजें बैठी हैं, जेंट्स बैठे हैं बहुत सारे। और बहुत ही दूर में मतलब टेंट लगा हुआ था क्योंकि खेतों में ना खूब सारी जगहें रहती है, तो बहुत दूर में से, और इनका खुद का खेत था तो बहुत दूर में टेंट लगाया हुआ था। और काफ़ी लोग बाग भी इकट्ठे हो रखे थे, टीका भी आया हुआ था लड़के का और भात वगैरह की भी रस्म हो रही थी। तो पहले भात लिया जाएगा, उसके बाद में टीका लिया जाएगा, लगन जो आया है वो। और अभी यहाँ पर तिलक वगैरह होंगे सबके, जैसे जैसे होता है ना रस्म रिवाज वही होंगी। और ये देखिए सामने जो पंडित जी आपको नज़र आ रहे हैं, तिलक वगैरह कर रहे हैं ना, तो ये भी एक यूट्यूबर हैं और बड़े यूट्यूबर हैं मतलब। तो इनसे भी मुलाकात हुई मेरी यहाँ पर शादी में, तो बहुत अच्छा लगा मुझे इनसे मिलके। इनसे खूब सारी बातें की मैंने बहुत देर तक और इनके कॉन्टैक्ट नंबर भी लिए मैंने। तो फिर कभी ये इधर ही रहते हैं चिड़ावा में ही, और मैं भी चिड़ावा से ही हूँ, तो इसलिए कभी मिलना होगा तो ज़रूर मिलेंगे और वीडियो भी बनाएंगे और आपके साथ में भी शेयर करेंगे। वहाँ भी बनाने का तो मन था वीडियो, लेकिन ना शोर शराबा इतना था कि नहीं बना पाई मैं वीडियो, क्योंकि फिर सुनाई नहीं देता वीडियो में, क्योंकि डीजे वगैरह बज रहा था तो गाने वाने चल रहे थे, तो इतना ज़्यादा वो नहीं था। और फिर शादी का घर था तो मैंने कहा हाँ वीडियो वगैरह बनाऊंगी तो फिर लोग बाग मतलब ऐसे सोचेंगे कि भाई ये अनजान इंसान के साथ मतलब क्या करें, उनको तो नहीं पता ना कि मैं इनको जानती हूँ, तो ऐसे। और थोड़ी सी ना मुझे <laughs> शर्म सी भी आने लग जाती है ऐसे कि भाई कोई मुझे देख कर ऐसे ना सोचे कि ये क्या कर रही है, <laughs> ऐसे थोड़ा सा ना मुझे शर्म आने लग जाती है। अभी कंफर्टेबल नहीं हूँ मैं कि हर जगह पर जाकर वीडियो बना लूँ, नहीं बना पाती हूँ कहीं कहीं पे थोड़ा सा शर्म आ जाती है मुझे। और यहाँ पे अभी वो चल रहा है भात क्या बोलते हैं, चाक चाक पूजने की रस्म हो रही है। तो उसमें भी डांस वगैरह होता है चाक में भी। तो वही दोगड़ लेकर जाते ना, घर के अंदर दोगड़ रखी जाती है तो वही होगा। तो वो देखिए वो दोगड़ ले ली हैं उनकी भाभी ने और ये अंदर लेकर जाएँगी। मतलब एक बड़ा मटका है और उसके ऊपर एक छोटा सा मटका है और उसमें नीम की एक डाली रखते हैं और ऐसे मतलब उनके कुछ टीका वगैरह करके वो स्वस्तिक वगैरह बना के मटके पे और फिर अंदर लिया जाता है। ये देखिए लेकर जा रहे हैं और ये देखिए और इनको फिर नेग वेग दिया जाएगा और यहाँ पे डांस चल रहा है और हम लोग भी इधर ही खड़े थे। शाम का टाइम था, करीबन बज रहे होंगे पाँच, साढ़े पाँच का टाइम था और ठंड हो रखी थी अच्छी खासी क्योंकि खेतों में घर है और वैसे भी खेतों में ना पानी वगैरह लगता रहता है फ़सलों में तो फिर ठंड तो उसकी भी आ जाती है पानी वगैरह की भी। और इन लड़कियों को ठंड नहीं लग रही थी। मैंने कहा, भाई, लड़कियों गर्म कपड़े पहन लो, स्वेटर वगैरह, तुम्हारी ना फ़ैशन निकल जाएगी, कल बीमार हो कर के गिरोगी। तब फिर उन्होंने बोला कि भैया आज तो नहीं पहनेंगे क्योंकि शादी तो हर रोज़ नहीं होगी, कपड़े आज तो बिल्कुल नहीं पहनेंगे, स्वेटर वगैरह, नहीं तो हमारी ड्रेस नहीं दिखेगी। तो मैंने कहा, चलो भाई, तुम लोग अपनी ड्रेस दिखाओ, हम तो हमारा पूरा जुगाड़ कर कर गए थे क्योंकि स्वेटर सोल के बगैर ठंड रुकने वाली नहीं थी और हमको तो ठंड लगती है भाई तो इसलिए मैंने तो स्वेटर डाला हुआ था पूरे और सोल भी ले रखा था साथ में और बस वीडियो बना रहे थे। तो जो रियल आवाज़ है वो मैं दे नहीं सकती, उसके लिए सॉरी, क्योंकि ना कॉपीराइट आ जाता है सॉन्ग बजने से, तो इसलिए क्या कर सकते हैं, अब यूट्यूब वाले कॉपीराइट दे देते हैं वीडियो पे, तो फिर क्या ही करें, तो इसलिए मैंने म्यूट कर दिया। तो ऐसे मतलब डांस थोड़ा सा ना समझ में भी नहीं आता है कि किस गाने पे डांस हो रहा है, और गाना बजता ना तो अच्छा लगता है डांस देखने में भी, और लेकिन कर भी क्या सकते हैं हम लोग। और ये आ गए हैं अंदर दोगड़ लेकर, तो ये दीदी हैं, इनके हस्बैंड ही हैं ये, तो ये दोगड़ उतार रहे थे। तो यहाँ पे मौसी जी इनको नेक वगैरह भी देंगी, जो <laughs> देखिए हाथ में लेकर खड़े हैं मौसी जी, यही है हमारी मौसी जी, जो हमारी मम्मी जी इनसे धर्म बहन बनी है, ये है मौसी जी। और यहाँ पे ये लड़की है, पूजा नाम है इसका, लड़की का जिसकी शादी थी। तो अभी इनका वो क्या होता है, तेल उतारने की रस्म हो रही है। तो बान बैठाते हैं ना उस दिन तो तेल चढ़ाते हैं और शादी वाले दिन तेल उतारने की रस्म होती है, तो अभी वही हो रही है। तो अभी ये सात सुहागिनें जो होती हैं ना वो ये उतारेंगी और उसके बाद में ये नहाने जाएगी और उसके बाद में तैयार होने जाएगी पार्लर में। और इसको अभी इस टाइम पे जल्दी हुई पड़ी थी क्योंकि ना थोड़ा लेट हो गया था, क्योंकि दो दो शादी हैं, भाई की भी साथ में और इसकी खुद की भी, तो थोड़ा सा लेट लेट चल रहा था काम, क्योंकि टीका भी आया था, भात वगैरह चाक वगैरह सब काम एक ही दिन थे, तो इसलिए थोड़ा लेट हो गया था। तो बोल रही थी जल्दी करो जल्दी करो, बहुत लेट हो गया। और ठंड भी थी तो ठंड भी लग रही थी, क्योंकि ना स्वेटर वगैरह निकाल दिए थे इसने, क्योंकि ये झोल वगैरह डाल रहे थे ना तो फिर ख़राब हो जाती स्वेटर इसलिए। और ये इनके मम्मी पापा हैं और बुआ जी, चाचा चाची और मतलब दादी दादा सब सब लोग हैं, तो वही डाल रहे हैं झोल वगैरह। तो ये भी रस्म होती है हमारे यहाँ पर, तो ये झोल डाल रहे हैं, सभी जोड़े से ही डालते हैं। और बस इसके बाद में थोड़ा सा उपटन लगा के और फिर स्नान होगा और उसके बाद में बस दुल्हन हो जाएगी तैयार फेरों के लिए, शादी के लिए। और ब्लॉग आप लोग फुल इंजॉय करेंगे, आशा है कि आपको व्लॉग अच्छा लगेगा आज का हमारी शादी की रस्में देखकर। और वीडियो आपको थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कर देना, कमेंट करके ज़रूर बताना कैसा लगा आपको हमारा वीडियो। और चैनल पर न्यू आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना विद बेल आइकन, ताकि आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। ठीक है जी। और तो बस अभी ये दादाजी भी डाल देते हैं झोल इनके, और दादी जी भी खड़ी हुई हैं पास में ही, तो ढूंढ ढूंढ के ला रहे थे क्योंकि मिल भी नहीं रहे थे ना, कोई कहीं बैठा है कोई कहीं बैठा है शादी में, तो सबको करना होता ही है ये सब रस्में तो। और ये चाचा चाची हैं सबसे छोटे वाले, तीन मतलब हैं इनके मम्मी पापा, मतलब पापा और भाई तीन हैं। और ये बस अभी उपटन लग रहा है और ये थोड़ा सा ही लगाते हैं आजकल तो कौन उपटन लगाता है, पार्लर में ही तैयार होकर आते हैं। तो अभी दुल्हन तैयार हो गई थी और स्टेज पे भी आ गई है, स्टेज प्रोग्राम होगा अभी। तो अभी दूल्हे राजा भी आ गए हैं और और ज़्यादा वीडियो नहीं बना पाई मैं, यहाँ की भी थोड़ी ही बना पाई क्योंकि ना लोग बाग आगे आ रहे थे जा रहे थे, तो फिर अच्छा नहीं बन पाता है ऐसे वीडियो। तो मैंने कहा चलो छोड़ो यार नहीं बनाएंगे। और फिर मैंने ज़्यादा देखा भी नहीं था स्टेज प्रोग्राम, क्योंकि ना ठंड हो रही थी यहाँ पर अच्छी खासी, तो मैंने कहा चलो भाई अंदर ही बैठते हैं, बच्चे भी थे साथ में, तो मैंने कहा बीमार बीमार पड़ जाएंगे तो फिर दिक्कत हो जाएगी, तो इसलिए। और मुझे खुद को भी ठंड लग रही थी यहाँ पर बैठे बैठे, तो फिर ज़्यादा देर नहीं बैठे थे हम लोग, फिर अंदर चले गए थे, थोड़ा सा ही देखा हमने, उसके बाद चले गए थे जयमाला होते ही। और वीडियो भी बस मैंने इतना ही बनाया, उसके आगे वीडियो भी नहीं बना पाई, तो उसके लिए सॉरी।
क्योंकि ना अच्छे से नहीं बन पा रहा था तो फिर मैंने कहा चलो छोड़ो यार, <laughs> नहीं बनाएँगे। तो बस इतना ही वीडियो था आज का। तो वीडियो आपको कैसा लगा है ज़रूर बता देना कमेंट करके, ठीक है जी। और जोड़ी अच्छी लग रही थी दूल्हा और दुल्हन की तो इनको ढेर सारी ब्लेसिंग देना अपनी प्यारी प्यारी सी, अच्छी अच्छी सी इनकी आने वाली ज़िंदगी बहुत खुशहाल रहे और अच्छे से बीते खुशी खुशी से और ये अपनी नई लाइफ में अच्छे से रहें, एकदम खुश रहें बढ़िया से। तो जी बस आज का वीडियो इतना ही और दो चार फ़ोटो क्लिक किए थे दुल्हन के साथ में तो वही मैं आपके साथ में शेयर कर रही हूँ क्योंकि ना वीडियो तो नहीं बना पाई थी, फ़ोटो ली थी दो चार तो मैंने कहा चलो फ़ोटो ही डाल देते हैं। तो जी बस आज का वीडियो यहीं तक, फिर मिलेंगे आपसे नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching, love you.